दोस्तों, लगने जा रहा है साल का पहला सूर्य ग्रहण, जो कि भारत में भी देखा जा सकेगा। पहला सूर्य ग्रहण, और भगवान करे इसका काला साया आपके जीवन पर ना पड़े, क्योंकि हर जीव जंतु पर ग्रहण का असर जरूर पड़ता है। सावधानियां बरतोगे तो दुष्प्रभाव से बच जाओगे। सूर्य ग्रहण के दौरान प्रकृति अपना ख्याल रखती है। आप देख सकते हैं कि कई गाने गाने वाले जो पक्षी होते हैं, ग्रहण के दौरान गाना गाना बंद कर देते हैं, घोंसले से बाहर नहीं निकलते हैं, कुछ फूल बंद हो जाते हैं। प्रकृति ने इनको खुद ही देखभाल करना सिखाया है, तो मनुष्यों के लिए ये जरूरी हो गया है कि वो भी स्वयं को सुरक्षित रखें इस समय के दौरान। सुरक्षित रहने के लिए सावधानियां बरतें। आज के इस वीडियो में सारी जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ। सूर्य ग्रहण से जुड़ी हर बात आपको बताऊंगी, क्योंकि 8 अप्रैल को लगने जा रहा है साल का सबसे बड़ा और पहला सूर्य ग्रहण। 8 अप्रैल को लगने वाले सूर्य ग्रहण का समय क्या होगा, कब से कब तक लगेगा, सूतक काल मान्य होगा या नहीं होगा, इस दौरान क्या उपाय आपको करने चाहिए अपनी गरीबी को दूर करने के लिए, और कौन से उपाय करके आप अपने जीवन के समस्त कष्टों को दूर कर सकते हैं। क्योंकि इस बार 8 अप्रैल 2024 को जो ग्रहण लगने जा रहा है वो सोमवार के दिन लगेगा, और इस समय दैवीय और असुरीय शक्तियां दोनों ही वातावरण पर हावी होंगी। सबसे पहले तो आप इसका समय नोट कर लीजिए। देखिए, सोमवार के दिन ये सूर्य ग्रहण लगेगा और चैत्र अमावस्या रहेगी। साल का पहला सूर्य ग्रहण एक पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा। सूर्य ग्रहण लगने का समय रात नौ बजकर बारह मिनट से शुरू होकर देर रात एक बजकर पच्चीस मिनट तक रहेगा। इसकी कुल समयावधि 4 घंटे 13 मिनट होने वाली है। ये ग्रहण साफ-साफ रूप से मैक्सिको, अमेरिका और कनाडा के कुछ हिस्सों में पूर्ण सूर्य ग्रहण के रूप में दिखाई देगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि सूर्य ग्रहण का जो सूतक काल होता है वो ग्रहण लगने से ठीक 12 घंटे पहले ही शुरू हो जाता है। सूतक काल के समय किसी भी तरह के शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। आपको बता दूं कि इस वर्ष जो सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है इसका इंतजार वैज्ञानिक ही नहीं बल्कि धर्मशास्त्र के लोग भी कर रहे हैं। इस दिन आप कुछ खास उपाय करके अपने जीवन के समस्त कष्टों से मुक्ति पा सकते हैं। दोस्तों, ग्रहण के समय जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी सभी एक रेखा में होते हैं, चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में आता है, इसलिए सूर्य पर उसकी छाया पड़ती है और इस घटना के परिणाम स्वरूप सूर्य का आंशिक या पूर्ण ग्रहण होता है। इसी खगोलीय घटना को सूर्य ग्रहण कहा जाता है, लेकिन इसकी धार्मिक मान्यता बिल्कुल अलग है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार एक सूर्य ग्रहण का असर पृथ्वी के सभी जीव जंतुओं पर पड़ता है। इस घटना को नकारात्मक प्रभाव देने वाली अवधि माना गया है। पुराणों में सूर्य ग्रहण की समुद्र मंथन से जुड़ी कथा भी मिलती है। प्राचीन काल में देवता और असुर दोनों ने मिलकर समुद्र मंथन किया था और इस मंथन में 14 प्रकार के रत्न निकले थे। समुद्र मंथन में जब अंतिम रत्न अमृत निकला तो इसके लिए देवता और दानव दोनों में बीच में युद्ध होने लगा। तब भगवान श्री हरि विष्णु ने मोहिनी रूप धारण किया और देवताओं को अमृत पान करवाने लगे उसी समय राहु नाम के असुर ने देवता का वेश धारण करके अमृत पान कर लिया। चंद्र और सूर्य ने राहु को पहचान लिया और भगवान विष्णु को सूचित किया। विष्णु जी के क्रोधित होने पर राहु का सर धड़ से अलग कर दिया गया, लेकिन राहु ने अमृत पी लिया था, इसी वजह से वो अमर हो गया। तभी से राहु चंद्रमा और सूर्य को अपना शत्रु मानने लगा और समय-समय पर इन ग्रहों को सताने लगा, उन्हें परेशान करने लगा। और इसी घटना को हम सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के नाम से जानते हैं। ग्रहण के 12 घंटे पहले से ग्रहण की समाप्ति तक कुछ विशेष सावधानियां बरतने की आवश्यकता होती है ताकि इसके दुष्प्रभाव से बचा जा सके। तो ऐसे में आइए जानते हैं कि इस दिन हमें क्या करना है, किन चीज़ों की मनाही है, क्या करना शुभकारक होता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और अगर आप भी सूर्य देव के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय सूर्य देव तुरंत लिख दीजिए ताकि आपके और आपके पूरे परिवार पर सूर्य देव की कृपा हमेशा बनी रहे। देखिए, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सूतक काल में कोई भी शुभ या मंगल कार्य नहीं किया जाता है। ग्रहण काल में सोना भी नहीं चाहिए। जो व्यक्ति ग्रहण काल में सोता है या रोगों से बाधित हो जाता है, इस समय पूजा पाठ बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। मंदिर के दरवाजे पट बंद कर देने चाहिए, क्योंकि मंदिर का खुले रहने पर मंदिर में नकारात्मक प्रभाव पड़ने लगता है। पूजा पाठ करने से इसके विपरीत परिणाम दिखने लगते हैं। ग्रहण काल में भूल से भी झाड़ू नहीं लगाना चाहिए। अगर ग्रहण काल में झाड़ू लगाते हैं तो ऐसे में घर में दरिद्रता और कुलक्ष्मी का वास हो जाता है। घर के सदस्य रोग ग्रसित हो जाते हैं। ग्रहण काल में खाना नहीं खाना चाहिए। देखिए, वैसे तो सूर्य की किरणों को प्राकृतिक कीटाणुनाशक के रूप में जाना जाता है, लेकिन सूर्य ग्रहण के दौरान उनकी तीव्रता अन्य दिनों की तरह नहीं होती है। ये किरणें अन्य पदार्थों में कीटाणुओं का नाश करने में असमर्थ होती है। इस पर राहु का प्रभाव पड़ जाता है। इसी कारण सूर्य ग्रहण से कम से कम दो घंटे पहले खाना खाना बंद कर देना चाहिए। अगर ग्रहण काल के दौरान कुछ खाना आपकी मजबूरी है, आप बीमार हैं, वृद्ध हैं या बच्चे हैं, तो खाने की सामग्री में तुलसी पत्र डालकर ही ग्रहण करें। ग्रहण काल के दौरान भोजन नहीं बनाना चाहिए। आप सूर्य ग्रहण के दौरान खाद्य पदार्थों में दूर्वा घास रख सकते हैं, क्योंकि दूर्वा एक प्राकृतिक कीटाणुनाशक है और ग्रहण समाप्ति के बाद इसे हटाया जा सकता है। सूतक से पहले दूध, दही, अचार, चटनी, मुरब्बा आदि में कुशा रखना इन पदार्थों को ग्रहण से दोष से बचाता है। सूखे पदार्थों में कुशा डालने की आवश्यकता नहीं होती है। इस समय घर में दूध बिल्कुल भी खुला ना छोड़ें। घर में दूध रखे हैं तो उसमें तुलसी के पत्ते डालकर ही रखें, अन्यथा ग्रहण काल में राहु के प्रभाव से दूध विषैला बन जाता है। ग्रहण से पहले हल्का और सुपाच्य शाकाहारी भोजन खाएं। खाने में हल्दी का उपयोग जरूर करें, क्योंकि इसमें जीवाणु रोधी गुण होते हैं। सूर्य के प्रकाश के अभाव में पृथ्वी पर उपस्थित सभी जीवन और ऊर्जा के स्रोत सहित हमारे शरीर का ऊर्जा स्तर भी कम हो जाता है।
ये पाचन क्रिया को भी धीमा कर देता है। ये भी एक कारण है जो कि आपको ग्रहण के दौरान खाना खाने से बचना चाहिए। अगर आप एक गर्भवती महिला हैं, वृद्ध हैं, अस्वस्थ हैं या फिर किसी विशेष परिस्थिति में हैं जहां लगातार जल की आवश्यकता होती है, तो आप उबला हुआ ठंडा पानी पी सकते हैं और इसमें भी तुलसी पत्र डालना बिल्कुल भी ना भूलें। अब ऊर्जा के लिए किशमिश जैसे सूखे मेवों का सेवन कर सकते हैं। वृद्ध रोगी, बालक और गर्भवती स्त्रियों को दवाई लेने में कोई दोष नहीं लगता। इस समय गर्भवती महिला घर में बिल्कुल भी बाहर ना निकले। कितना भी जरूरी क्यों ना हो, ग्रहण काल के समय में गर्भवती महिला को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। उनके गर्भ में पल रहे शिशु पर ग्रहण का नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, यहाँ तक कि शरीर में विकृति आने का खतरा भी रहता है। और अब एक खास उपाय जो कि आपको ग्रहण से पहले ही कर लेना है। आपको क्या चाहिए? तुलसी के 5 पत्र आपको लेने हैं, गौमूत्र, गंगाजल और गौ माता के पैरों की धूली को मिला करके आप अपने घर के किसी भी पवित्र स्थान पर रख दीजिएगा। ग्रहण के बाद नहाने के पानी में इन्हें डालकर आप स्नान कीजिएगा, जिससे आपके शरीर में राहु केतु का कोई भी दुष्प्रभाव नहीं आ पाएगा। इन सब से आप सदा सुरक्षित रहेंगे। घर के छोटे बच्चे जो हैं किसी कारण इस समय घर से बाहर चले गए हैं और ग्रहण के बाद आ रहे हैं, तो ऐसे बच्चे के सर पर थोड़ा सा गंगाजल जरूर छिड़क दीजिएगा, ग्रहण का दुष्प्रभाव दूर हो जाएगा। ग्रहण काल के समय विशेष रूप से ध्यान रखें कि तुलसी माता के ऊपर थोड़ा सा गंगाजल अवश्य छिड़कें। ग्रहण के बाद गौ माता की पूंछ और गौ माता के सिर और गौ माता के पैर, इन तीन हिस्सों को जरूर छूकर आएं। ऐसा करने से व्यक्ति पर कभी भी राहु की बुरी नजर नहीं पड़ती है। सूर्य ग्रहण के तुरंत बाद स्नान करके सूर्य से संबंधित दान जैसे कि गेहूं, गुड़, मसूर की दाल, तांबा आदि का दान करना आपके लिए शुभ रहेगा। इसके अलावा आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर लें। अपने गुरु मंत्र का जाप करना सबसे उत्तम रहता है, लाभकारी होता है। ग्रहण समाप्ति के बाद गाय को घास, पक्षियों को दाना तथा गरीबों को वस्त्र दान करना बहुत ही ज्यादा शुभदायक होता है। दोस्तों, सावधानियां अवश्य बरतिएगा। उसी के साथ जो उपाय मैंने बताया वो जरूर कीजिएगा। आप पर ग्रहण का कोई असर ना हो, आपका पूरा परिवार सुरक्षित रहे, इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव अगर नहीं लिखा है तो तुरंत लिखकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दीजिए, ताकि आपके निजी जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान हर रोज बिल्कुल मुफ्त में सबसे पहले आपको मिलता रहे। मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ। जय श्री राम।